का इतिहास बताता है इन्होंने सामने से कभी हमला नहीं किया है, इन्होंने हमेशा पीछे से ही वार किया है, तो इनकी मंशा हो सकती है। AMBEDKar JAYANTI को जिस तरह से बढ़ चढ़ करके BAHUJAN SAMAJ ने मनाया है, सेलिब्रेट किया है, हर्षोल्लास के साथ मनाया, त्योहार के रूप में मनाया है, तो इस बात से ये कहीं ना कहीं सवर्ण विचारधारा, मनुवादी विचारधारा के लोग सहमे हुए हैं। मैं पूछना चाहता हूं, तमाम हिंदू त्योहार सार्वजनिक रूप से मनाए जाते हैं, चाहे वो नवरात्रे हों, खूब लाउड स्पीकर करके ये त्योहार मनाया जाता है, गली गली में झांकियां प्रस्तुत की जाती हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं होती है। आपने अब तक कितने लोगों का अपने प्रचार प्रसार से हिंदू धर्म में अन्य धर्मों के लोगों का धर्म परिवर्तन कर लिया? और यही बात मैं उनसे पूछना चाहता हूं जो, जो मस्जिदों से अजान लगाते हैं, इस अजान से कितने गैर मुस्लिम इस अजान को सुनकर मुस्लिम बन चुके हैं। ये भी बात मुस्लिम समुदाय को भी बताना चाहिए और उन हिंदुओं को भी बताना चाहिए जो कहते हैं कि हिंदू खतरे में हैं। साथियों, असल मुद्दा सिर्फ यही है कि देश का युवा पढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है, अपना इतिहास जान रहा है, अपने पुरखों को पहचान रहा है, तो अपने मूल निवासी धर्म की ओर आगे बढ़ रहा है, यानी कि बुद्धिज्म की ओर आगे बढ़ रहा है। इससे ही इनको असली प्रॉब्लम है। ये संघी विचारधारा के लोग जानते हैं कि जितना ज्यादा देश में AMBEDKARVAD बढ़ेगा उतना इनको नुकसान है, और बाबा साहब या बुद्धिज्म के आयोजनों को ये डायरेक्ट रूप से बंद नहीं करवा सकते हैं, इसलिए ये पूरा का पूरा षड्यंत्र रचा जा रहा है। यह बात BAHUJAN SAMAJ को समझना चाहिए कि देश में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा। ये कहाँ का तुक है? मैं अपने घर में रह रहा हूं, कोई मेरे से पूछेगा तेरे पिता का नाम क्या है, तो मैं अपने पिता का नाम बताऊंगा या पड़ोसी के नाम बताऊंगा। वो बात एक अलग है कि देश में कुछ विशेष जातियां अपने फायदे के लिए किसी से भी कोई सा भी रिश्ता जोड़ने के लिए तैयार रहती थी। हाँ, आपके पास अगर कोई ताकत है तो आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार कीजिए, आप बताइए ना जनता को, देखो हमारे संप्रदाय में ऐसा होता है, हम इतने लोगों को गुलाम बनाते हैं, इतनों से सेवा करवाते हैं, और जो ये रायबरेली का वीडियो ऐसे हम पैर चटवाते हैं, तो आपकी कामयाबी देखकर पूरी दुनिया वैसे ही आपके धर्म में आ जाएगी। और साथियों, एक बात और, जो ये कहते हैं कि देश में रहना होगा उसे जय श्री राम कहना होगा, तो ऐसा कहने वाले लोगों से मेरा निवेदन है कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी आदेश कर दें कि आप जब भी विदेश में जाएं तो विदेश में जाकर के जय श्री राम का नारा जरूर लगाएं।
क्योंकि मैंने कई बार सुना है जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विदेश जाते हैं तो कहते हैं कि मैं बुद्ध की धरती से आया हूँ। इससे भी बहुत बड़ा घाटा है आपके संप्रदाय को, आपके धर्म को। नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. साथियों, देश में जिस तरह से AMBEDKar JAYANTI मनाई गई, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जिस तरीके से पूरे देश में याद किया गया, पूरा देश हर्ष और उल्लास के साथ ये त्यौहार मना रहा था कि बीच में ही देश के विभिन्न हिस्सों से कुछ ऐसी खबरें भी सामने आई जिन्हें देखकर आपकी रूह कांप जाएगी। जिसमें से एक घटना तो दिल्ली के ही JAHANGIR PURI की है, जहां पर दो समुदायों के बीच में तनाव इतना बढ़ गया कि मामला अब कोर्ट कचहरी तक भी पहुंच चुका है। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। वहीं दूसरी तरफ इसमें अभी तक कुल 21 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है। अगर बात करें इस मामले में कल की, तो कल तक कुल 14 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ था, वो भी सिर्फ एक समुदाय के थे। इसके अलावा साथियों और भी महत्वपूर्ण खबरें हैं, लेकिन वो हम बाद में बताएंगे, क्योंकि इसी खबर से मिलती-जुलती खबर है। जब इस खबर पर हम चर्चा करेंगे तो आपको साफ-साफ पता चल जाएगा कि पूरा मामला क्या है। लेकिन सबसे पहले हमें जानना यह जरूरी है कि JAHANGIR PURI का जो विवाद है वो इतना बड़ा क्यों। तो साथ ही आपको बता दें, यह घटना शनिवार की है। शनिवार को हनुमान जयंती निकालने के दौरान ये हिंसक घटना हुई, जिसमें 8-9 पुलिसकर्मियों की घायल होने की खबर सामने आ रही है। लेकिन साथियों, इसका मुख्य कारण क्या था ये तो आपने तमाम मीडिया रिपोर्ट में खूब सुन लिया होगा। इसमें एक एक घंटे की कई चैनलों ने डिबेट भी बैठा रखी है, तो मैं ज़्यादा इसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहूँगा कि मीडिया क्या दिखा रही है और इसका क्या कारण है, क्योंकि आज जिस प्रकार से देश में माहौल है, महंगाई चरम सीमा पर है। सब्जियों के भाव की बात करें तो सब्जियों के दाम में आग लग रही है। देश के नागरिकों का इस आग से भी मन नहीं भर रहा है, तो इस तरह की आगजनी को भी तैयार हैं। लेकिन मुद्दा ये है कि देश के नागरिकों को महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा में अव्यवस्था, ये मुद्दे क्यों नहीं दिख रहे हैं? क्यों ये फिजूल की बातों में एक दूसरे के लिए खून खराबे पर निकल कर सामने आ रहे हैं? क्या देश में तमाम समुदाय भाईचारे के साथ नहीं रह सकते हैं या अब तक रहते हुए नहीं आए हैं? तो जाहिर है जिस प्रकार से हमारा देश धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है और सभी धर्मों और पंथों को मानने वाले लोग इस देश में रहते हैं, कहीं भी आ जा सकते हैं, घूम सकते हैं, फिर JAHANGIR PURI जैसी घटना दो समुदाय के बीच में सामने क्यों आ रही है? साथियों, देश में खाने पीने से लेकर के ओढ़ने पहनने, कपड़ा, घूमना, सब कुछ महंगा होता जा रहा है। स्कूलों में अगर बच्चों की फीस की बात करें तो, तो फीस आसमान छू रही है।
बेरोजगारी तो है ही, साथ ही साथ कई प्रदेशों में भ्रष्टाचार भी चरम सीमा पर है। नौकरी की तैयारी करने वाले छात्र कभी वैकेंसी के लिए परेशान है तो कभी रिजल्ट के लिए परेशान है तो कभी ज्वाइनिंग के लिए परेशान है। यह सब हो भी जाता है तो कोई ना कोई घोटाला सामने आ ही जाता है। तो साथियों, स्पष्ट है कि देश में जो भी माहौल बनाया जा रहा है वो हमारे ही नाकारा नेताओं द्वारा बनाया जा रहा है कि देश के आम नागरिक महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात करें, अपना हक अधिकार की बात करें, शिक्षा की बात करें, स्वास्थ्य की बात करें, सुरक्षा की बात करें, रोजगार की बात करें, महंगाई की बात करें, इन सभी मुद्दों से भटकाने का ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है। इसको हमको और आपको मिलजुल कर समझना होगा, तभी हम इस देश में चैन और शांति से रह सकते हैं। साथियों, JAHANGIR Puri की घटना से जुड़ी हुई एक और बात निकलकर सामने आई है कि इसमें सबसे ज़्यादा छोटे-छोटे बच्चों का दंगा भड़काने में उपयोग किया गया है। इस देश में ऐसी हिंसक घटना न हो, इसके लिए मैं सभी लोगों से निवेदन करूंगा कि अपने-अपने बच्चों, अपने भाई-बहनों को अपनी देखरेख में रखें, समझा कर रखें कि ये तमाम संप्रदाय के नाम पर हिंसा करने में कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है और न ही किसी का आज तक भला हुआ है। इसका सिर्फ और सिर्फ नुकसान होगा जो आपको झेलना पड़ेगा। इसलिए इन हिंसक प्रदर्शनों में शामिल होने से बचें। अगर आप किसी भी धर्म संप्रदाय को मानते हैं तो शांतिप्रिय तरीके से अपने धर्म का अनुसरण कर सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि किसी विशेष धर्म को चिढ़ाने के लिए आप कोई आयोजन करें और यही इस तरह की घटनाओं के कारण बनते जा रहे हैं। तो वहीं एक और सबसे बड़ा कारण यह है कि जो देश में संघी विचारधारा के लोग हैं, जो देश को संप्रदाय के नाम पर बांटकर देश पर राज करना चाहते हैं, देश पर सत्ता में आना चाहते हैं, देश में सत्ता में बने रहना चाहते हैं, कहीं ना कहीं वोट की राजनीति कर रहे हैं और जिसको वो हिंदू समाज कह रहे हैं उसका, उसके बहुत बड़े भाग को एक संप्रदाय के खिलाफ खड़ा करके अपनी सत्ता को स्थिर बनाए रखना चाहते हैं। मैं यह बात क्यों कह रहा हूं, ये बात आपकी समझ में बिल्कुल क्लियर आ जाएगा। आप पिछले दिनों हुई कुछ घटनाओं पर नजर डालिए, आप देखिए उड़ीसा में बाबा साहब अंबेडकर की जयंती मनाते वक्त बजरंग दल वालों ने आदिवासियों को कितनी बेरहमी से पीटा, आप इस वीडियो में देख सकते हैं।
वहीं एक और ताजा घटना यूपी के रायबरेली की है, जहां पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर थकता नहीं है। वो कहते हैं कि अपराधी सभी भाग चुके हैं, जो अपराध करेगा उन पर बुलडोजर चलाया जाएगा। ये छोटा सा बच्चा है, उसको कितनी बेरहमी से पीटा जा रहा है। तो साथियों, ये तो वो खबरें थी जो अभी फिलहाल कुछ दिनों में घटी हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा राजस्थान के पाली में जितेंद्र मेघवाल की सिर्फ मूछ रखने पर हत्या कर दी जाती है। चाहे हाथरस का मामला हो, मध्य प्रदेश में शिवपुरी का मामला हो, तमाम ऐसे मामले जब सामने आते हैं तब जो अपने आप को कथित तौर पर ऊंची जात का समझते हैं, सवर्ण समझते हैं, सनातनी समझते हैं, तब ये लोग हिंदू नहीं होते हैं। मैं उन सनातनियों से पूछना चाहता हूं, क्या किसी संप्रदाय के लिए नफरत भरने के लिए ही यह समाज हिंदू है? उनके अधिकार देने के लिए हिंदू नहीं है? इस वंचित समाज को अधिकार देने के लिए हिंदू नहीं है? तो साथियों, ज्यादा मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। ये तमाम जो उदाहरण मैंने आपके सामने पेश किए वो पर्याप्त हैं कि आपको न तो ये कभी हिंदू समझते हैं और न ही आप हकीकत में हिंदू हैं। देश का एक बहुत बड़ा समाज जिसमें एससी, एसटी, पिछड़ा वर्ग, ये हिंदू नहीं है, ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात ये कथित ऊंची जात वाले सवर्ण और सनातन धर्म वाले ही कहते हैं। जब राजस्थान के पाली में जितेंद्र मेघवाल के हत्यारों के खिलाफ आवाज बुलंद की गई और न्याय की मांग की गई तो किस तरह से सवर्णों ने ये पंचायत की गई और कहा कि दलित हिंदुओं को झूठा फंसा रहे हैं। क्या कहा? दलित हिंदुओं को झूठा फंसा रहे हैं। अब दलित हिंदुओं को झूठा फंसा रहे हैं तो इसका अर्थ क्या निकलता है, इसका निष्कर्ष क्या निकलता है? क्योंकि ये जानते हैं और ये अपने मन में समझते हैं। सही बात तो ये है कि ये देश की आबादी को दलित पिछड़ों और आदिवासियों को कभी हिंदू समझते ही नहीं है। सिर्फ इन्हें एक मुखौटा बनाकर नफरत भरने के लिए उपयोग किया जाता है। और जब ये संघी विचारधारा के लोग देश की बहुत बड़ी आबादी को सिर्फ मौखिक तौर पर हिंदू कहते हैं, अपने फायदे के लिए हिंदू कहते हैं, अपनी वोट बैंक के लिए हिंदू कहते हैं, लेकिन इनके दिल में कुछ और ही होता है। अब अगर इन्हीं बातों को गहराई से समझें तो यह भी एक बहुत बड़ी साजिश हो सकती है कि जिस प्रकार से 2018, 2018 नहीं बल्कि मैं तो कहूंगा 2017 के बाद देश भर में, पूरे विश्व में जिस प्रकार से बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी की जयंती मनाई गई है, कहीं ये कथित ऊंची जात वाले बाबा साहब की AMBEDKar JAYANTI को देखकर बौखला तो नहीं गए हैं? यह भी एक वजह हो सकती है देश में धार्मिक विवाद छेड़ने का, क्योंकि ये जानते हैं कि अगर बाबा साहब भीमराव AMBEDKar JAYANTI पर रोक लगाएंगे तो सीधे-सीधे लगाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि इनका इतिहास बताता है इन्होंने सामने से कभी हमला नहीं किया है, इन्होंने हमेशा पीछे से ही वार किया है। तो इनकी मंशा हो सकती है AMBEDKar JAYANTI को जिस तरह से बढ़ चढ़ करके BAHUJAN SAMAJ ने मनाया है, सेलिब्रेट किया है, हर्षोल्लास के साथ मनाया, त्योहार के रूप में मनाया है, तो इस बात से ये कहीं ना कहीं सवर्ण विचारधारा, मनुवादी विचारधारा के लोग सहमे हुए हैं। मैं पूछना चाहता हूं, जो देश के नफरत फैलाने वाले लोग हैं, चाहे किसी भी धर्म के लोग हैं, तमाम हिंदू त्योहार सार्वजनिक रूप से मनाए जाते हैं, चाहे वो नवराते हों, साल में दो बार नवराते आते हैं, एक चैत्र में एक सर्दियों में, खूब लाउड स्पीकर करके ये त्योहार मनाया जाता है, गली गली में झांकियां प्रस्तुत की जाती हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन मैं उनसे पूछना चाहता हूं जो ये झांकियां निकालते हैं, आपने अब तक कितने लोगों का अपने प्रचार प्रसार से हिंदू धर्म में अन्य धर्मों के लोगों का धर्म परिवर्तन कर लिया? और यही बात मैं उनसे पूछना चाहता हूं जो, जो मस्जिदों से अजान लगाते हैं, यानी कि इस अजान द्वारा अपने समुदाय के लोगों को नमाज पढ़ने के लिए बुलाते हैं, इस अजान से कितने गैर मुस्लिम इस अजान को सुनकर मुस्लिम बन चुके हैं? ये भी बात मुस्लिम समुदाय को भी बताना चाहिए और उन हिंदुओं को भी बताना चाहिए जो कहते हैं कि हिंदू खतरे में हैं। आप मुझे बता दीजिए, पूरे देश भर क्या पूरे विश्व के अंदर ऐसा कोई एक व्यक्ति हो जो अजान की आवाज सुनकर उसका हृदय परिवर्तन हो गया हो और उसने मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लिया हो? नहीं किया होगा। तो फिर मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि हिंदू धर्म खतरे में कैसे है? और एक बार पुनः मैं पूछना चाहता हूं, स्पष्ट कर दूं, आप जो हिंदू त्योहार मनाते हैं, चाहे नवरात्रे हो, चाहे रामलीला का आयोजन हो, या तमाम भंडारे, तमाम तरह के प्रोग्राम होते हैं, आपने कितने गैर हिंदुओं को इन तमाम आयोजन द्वारा हिंदू बना लिया है? मुझे पता है इसका जवाब क्या होगा, जीरो बटे सन्नाटा, यानी एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो आपने हिंदू बनाया हो। तो असल मुद्दा क्या है साथियों? असल मुद्दा सिर्फ यही है कि देश का युवा पढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है, अपना इतिहास जान रहा है, अपना अपने पुरखों को पहचान रहा है, तो अपने मूल निवासी धम्म की ओर आगे बढ़ रहा है, यानी कि बुद्धिज्म की ओर आगे बढ़ रहा है। इससे ही इनको असली प्रॉब्लम है। ये संघी विचारधारा के लोग जानते हैं कि जितना ज्यादा देश में AMBEDKARVAD बढ़ेगा उतना इनको नुकसान है, और बाबा साहब या बुद्धिज्म के आयोजनों को ये डायरेक्ट रूप से बंद नहीं करवा सकते हैं, इसलिए ये पूरा का पूरा षड्यंत्र रचा जा रहा है। यह बात BAHUJAN SAMAJ को समझना चाहिए और देश की उस बहुत बड़ी आबादी को समझना चाहिए जो धर्म के नाम पर लड़ रहा है। अभी जो दंगे हो रहे हैं ना देश भर में, जहां भी दंगे होंगे आप देख लेना, जिनके खिलाफ कार्रवाई होगी उसमें से 90% पिछड़ा वर्ग समाज होगा। ये बात आप कान खोलकर सुन लीजिए, क्योंकि अभी तक ऐसा ही होता आया है। 90% पिछड़ा वर्ग समाज पे कायमी होगी। इसका मतलब साथियों यह मत समझना कि मैं कहने का मतलब यह है कि ये लोग अपराधी हैं। मामला दरअसल ये नहीं है। जब धर्म के नाम पर कोई भी लड़ाई होती है तो जो धर्म के नाम पर लड़ाने वाले होते हैं वो दूर हो जाते हैं और उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है कुछ अन्य लोगों को। अब इस पे भी नजर डाल लीजिए कि देश में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा। ये कहाँ का तुक है? मैं अपने घर में रह रहा हूं, कोई मेरे से पूछेगा तेरे पिता का नाम क्या है, तो मैं अपने पिता का नाम बताऊंगा या पड़ोसी के नाम बताऊंगा। वो बात एक अलग है कि देश में कुछ विशेष जातियां अपने फायदे के लिए किसी से भी कोई सा भी रिश्ता जोड़ने के लिए तैयार रहती थी, किसी को भी पिता बना लेती। ये आप इतिहास उठाकर भी देख सकते हैं। चलो कोई दिक्कत नहीं है, जय श्री राम कहना होगा, लेकिन अपनी स्वेच्छा से कहेंगे। मैं भी कह रहा हूं जय श्री राम, क्या दिक्कत है जय श्री राम कहने में? लेकिन जब आप जबरदस्ती करोगे नहीं अब कहना होगा। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र में ऐसा होना जरूरी नहीं है कि आप जो कहें वो दूसरा माने। सभी को अपना अपना धर्म संप्रदाय मानने की पूरी आजादी है, अपने धर्म संप्रदाय के विचारों का प्रचार प्रसार करने की आजादी है। आप दूसरे पर कैसे थोप सकते हैं? हाँ, आपके पास अगर कोई ताकत है तो आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार कीजिए। आप बताइए ना जनता को, देखो हमारे संप्रदाय में ऐसा होता है, हम इतने लोगों को गुलाम बनाते हैं, इतनों से सेवा करवाते हैं, और जो ये रायबरेली का वीडियो ऐसे हम पैर चटवाते हैं, तो आपकी कामयाबी देखकर पूरी दुनिया वैसे ही आपके धर्म में आ जाएगी। और साथ ही एक बात और, जो ये कहते हैं कि देश में रहना होगा उसे जय श्री राम कहना होगा, तो ऐसा कहने वाले लोगों से मेरा निवेदन है कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी आदेश कर दें कि आप जब भी विदेश में जाएं तो विदेश में जाकर के जय श्री राम का नारा जरूर लगाएं। क्योंकि मैंने कई बार सुना है जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विदेश जाते हैं तो कहते हैं कि मैं बुद्ध की धरती से आया हूं। इससे भी बहुत बड़ा घाटा है आपके संप्रदाय को, आपके धर्म को।
मुस्लिम से नहीं है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, हिंदू धर्म को जितना नुकसान मुस्लिम धर्म से नहीं है उतना नुकसान AMBEDKARVAD से है, क्योंकि बाबा साहब ने जिस तरीके से अपने अनुयायियों के साथ 14 अक्टूबर 1956 में लाखों अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म अपनाया, वो सबको पता है। और अभी क्या हुआ है दिल्ली और पंजाब में, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने और पंजाब के मुख्यमंत्री ने अपने अपने दफ्तरों में बाबा साहब और भगत सिंह की तस्वीर लगाना शुरू कर दिया है। मुझे पता है कि ये वोट के लिए किया है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि अभी तो बाबा साहब और भगत सिंह की तस्वीर लगाई है, आने वाले समय में इतने मजबूर हो जाएं कि नहीं, अब से हमारे प्रदेश के जितने भी लोग हैं, हम चाहे दिल्ली के हों या पंजाब के हों या देश के किसी भी कोने में, तो ऐसा आदेश न निकाल दें कहीं कि हम बाबा साहब की 22 प्रतिज्ञाओं को मानेंगे। और 22 प्रतिज्ञा क्या है आप खुद जानते हो। इसलिए मैं कह रहा हूं कि देश को संप्रदाय के नाम पर मत बांटो और देश में जो मेन मुद्दे हैं उनकी बात करो, महंगाई की बात करो, रोजगार की बात करो, शिक्षा की बात करो, सुरक्षा की बात करो, स्वास्थ्य की बात करो, तभी इस देश का भला हो सकता है। वरना वो दिन दूर नहीं जब यूक्रेन, श्रीलंका और नेपाल जैसे हालात बनने में हमारे देश में देर नहीं लगेगी। साथियों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपकी इस खबर पर क्या राय है, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।